नमस्कार, चालू सत्र में दाखिला लेने वाले विद्यार्थियों को मिलेंगे टैबलेट व smartphone. हेडलाइन है आज अमर उजाला न्यूज़पेपर में। इसमें साफ किया गया है कि टैबलेट व smartphone योजना के लिए last date क्या है और क्या करना है। राज्य सरकार की ओर से निर्धारित शिक्षण संस्थानों व पाठ्यक्रमों में चालू शैक्षिक सत्र 2021-22 में दाखिला लेने वाले सभी विद्यार्थियों को टैबलेट और smartphone दिए जाएंगे। यूपी डेस्को ने साफ किया है कि इसके लिए पंजीकरण कराने की जिम्मेदारी विद्यार्थियों की नहीं बल्कि शैक्षिक संस्थान की है। यूपी डेस्को कार्यालय में आयोजित कार्यशाला में सभी शिक्षण संस्थानों को 18 नवंबर तक विद्यार्थियों का डाटा पोर्टल पर अपलोड करने के का निर्देश दिया गया है। महत्वपूर्ण बात है जो मायने रखती है, यूपी डेस्को ने सभी शिक्षण संस्थानों को 18 नवंबर तक विद्यार्थियों का डाटा अपलोड करने का टाइम दिया है। 18 नवंबर समझ लीजिए कि last date या डेडलाइन दी गई है। यूपी डेस्को के प्रबंध निदेशक कुमार विनीत ने कहा कि शैक्षिक सत्र 2021-22 में स्नातक, स्नातकोत्तर सहित व्यावसायिक शिक्षा व उच्च शिक्षा से जुड़े पाठ्यक्रमों में प्रवेश लेने वाले सभी विद्यार्थियों को टैबलेट और smartphone दिया जाएगा। अगले दो साल तक संबंधित विद्यार्थी से जुड़ी शैक्षिक सामग्री, रोजगार परक जानकारियां और सरकार की शिक्षा व रोजगार से जुड़ी योजनाओं की जानकारियां टैबलेट व smartphone पर उपलब्ध कराई जाएंगी। कार्यशाला में सात विभागों के अधिकारी उपस्थित हुए, जबकि 200 अधिकारी वर्चुअल रूप से शामिल हुए। इसमें महत्वपूर्ण बात है, एक महत्वपूर्ण बात यह है कि 18 नवंबर तक विद्यार्थियों का डाटा करना होगा अपलोड। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि आपका डाटा आपका कॉलेज भेजेगा। और तीसरी महत्वपूर्ण बात जो इसमें लिखी हुई है, पता नहीं लिखने में उन्होंने ऐसे लिखा है कि ये बात ही ऐसी है कि इस वर्ष जिन्होंने भी एडमिशन लिया है, whoever has taken admission in this year, whether ITI में आपने लिया है, डिप्लोमा में लिया है या फिर अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में लिया है, तो इसमें साफ किया गया है कि इस वर्ष जितने लोगों ने एडमिशन लिया है टैबलेट व smartphone इस वर्ष में सबको मिलेंगे। तो सबको मिलेंगे तो इसका मतलब सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर वालों की संभावना या प्रायिकता थोड़ी सी कम हो जाती है। फर्स्ट ईयर वालों का फिक्स है कि आपको मिलना ही मिलना है, क्योंकि कॉलेज के पास कोई ऐसा रिजल्ट का वो कोई डेटा नहीं है, लास्ट ईयर एग्जाम हुए नहीं थे, तो उसका भी कोई ये नहीं है कि आपको ट्वेल्थ की मेरिट के हिसाब से मिलेगा। तो जो इस बार एडमिशन लिए हैं उनको मिलना ही मिलना है। B A, B S C, B com, B J M C, B A L L B या किसी भी प्रोग्राम में B B A, B C A में एडमिशन अगर आपने लिया है। क्योंकि फिर से मैं आपको एक लाइन दिखा रहा हूँ, यूपी डेस्को के प्रबंध निदेशक कुमार विनीत ने कहा कि शैक्षिक सत्र 2021-22 में स्नातक, स्नातकोत्तर सहित व्यावसायिक शिक्षा व उच्च शिक्षा से जुड़े पाठ्यक्रमों में प्रवेश लेने वाले सभी विद्यार्थियों को टैबलेट और smartphone दिया जाएगा। Whoever is taking admission this year, जिनका एडमिशन प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है, 18 तक कंप्लीट हो जाएगी या डेटा उनका भेज देगी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट, तो उनका माना जाएगा कि उनका एडमिशन है, उनको पक्का है कि टैबलेट व smartphone मिलेगा। ये मैं फिर से बता दे रहा हूँ, ये योजना फर्जी नहीं रह गई है, ये सिर्फ अखबारों में नहीं है। अड़सठ लाख टैबलेट और smartphone मिलने ही मिलने हैं, तो ये मान के चलिए कि मिल जाएगा। इसमें अभी भी कुछ कमेंट्स आया करते कि नहीं योगी कुछ नहीं देगा या ऐसे वैसे कमेंट, तो राजनीतिक टिप्पणियां अपनी जगह पर है, मैं उसका समर्थन या विरोध नहीं करता हूं। लेकिन जो योजनाएं हैं तो योजना तो मुख्यमंत्री अपनी तरफ से तो दे नहीं रहे हैं, ये तो एक तरह से योजना है, तो ये यूपी का उच्च शिक्षा विभाग देगा तो उसके ऊपर लोड आ रहा है, किसी को जेब से तो देना नहीं। तो ये योजना है तो योजना में चीज़ें मिल सकती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अब जब सारा का सारा उसकी प्रक्रिया चल रही है, उसका टेंडर निकलने वाला है, तो समझ लीजिए कि मिलना ही मिलना है। स्टे ट्यून रहिए द यूनिवर्सिटी Connection पर, इससे जुड़ी हर छोटी बड़ी खबरें जानकारी हम अब तक हमेशा से साझा करते आए हैं। जब से इस योजना की सुगबुगाहट हुई थी तभी से इससे जुड़े सारे न्यूज़ आर्टिकल हमने आप तक साझा किए। इन फ्यूचर भी आपको इससे जुड़ी सारी डिटेल बताते रहेंगे, तो इसके लिए स्टे ट्यून रहिए द यूनिवर्सिटी Connection. धन्यवाद, नमस्कार।